हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में एक्सरसाइज 14.6 से क्वेश्चन नंबर 5 सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, construct with ruler and compasses angles of following measures. कहा गया है कि रूलर और कंपास का यूज़ करते हुए यहाँ पे ये जो एंगल्स दिए गए हैं उन्हें कंस्ट्रक्ट कीजिए। तो ए पार्ट देखिए, एंगल दिया गया है 60 डिग्री। तो रूलर और कंपास का यूज़ करते हुए हमें 60 डिग्री का एंगल बनाना है। तो देखिए सबसे पहले एक रे ड्रॉ कर लीजिए इस तरह से। मैंने यहाँ पर ये एक रे ड्रॉ करी है, इस रे को कुछ नाम दे दीजिए, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। मैं इस रे को नाम दे रही हूँ ओ क्यू। अब देखिए यहाँ इस पॉइंट ओ पे 60 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो देखिए ठीक ठीक प्रकार खोल लीजिए, ना ज़्यादा ना कम, ठीक है। मैंने इतनी प्रकार खोली है। अब यहाँ पॉइंट ओ पे प्रकार की नोक को रखते हुए एक आर्क लगा लीजिए। देखिए इस तरह से मैंने एक आर्क लगाई। अब प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना यहाँ इस पॉइंट पे प्रकार की नोक को रखते हुए इस आर्क को काटते हुए एक और आर्क लगा लीजिए। अब देखिए ये जो आर्क है ये 60 डिग्री के एंगल की आर्क होती है, ठीक है। अब देखिए ये दोनों आर्क इस पॉइंट पे काट रही हैं, ठीक है। तो पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए आगे तक ले जाएंगे। तो देखिए पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हम आगे तक ले जा चुके हैं। अब देखिए इस रे पे कहीं पर एक पॉइंट ले लीजिए, मैं यहाँ पर पॉइंट ले लेती हूँ, इस पॉइंट को कुछ भी नाम दे दीजिए, मैंने नाम दे दिया है पी। तो देखिए जो एंगल पी ओ क्यू है ये 60 डिग्री है। तो 60 डिग्री का जो एंगल है वो यहाँ से लेके यहाँ तक है। तो एंगल पी ओ क्यू क्या है, 60 डिग्री। तो 60 डिग्री का एंगल हमने कंस्ट्रक्ट कर दिया है। अब बी पार्ट देखिए, एंगल दिया गया है 30 डिग्री। अब हमें 30 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है। तो देखिए सबसे पहले हम एक रे ड्रॉ कर लेंगे। तो मैंने ये एक रे ड्रॉ करी है, इस रे को आप कुछ भी नाम दे दीजिए, मैं नाम दे रही हूँ ओ क्यू। तो देखिए मैंने ये एक रे ओ क्यू ड्रॉ कर दिया है। अब हमें 30 डिग्री का एंगल ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले देखिए इस पॉइंट ओ पे 60 डिग्री का एंगल ड्रॉ करेंगे और फिर 60 डिग्री का हाफ कर देंगे। 60 डिग्री का हाफ कितना होगा, 30 डिग्री। तो 60 डिग्री का जब हम हाफ करेंगे तो 30 डिग्री का एंगल ड्रॉ हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पॉइंट ओ पे 60 डिग्री का एंगल ड्रॉ करेंगे। तो देखिए ठीक ठीक प्रकार खोल लीजिए, ना ज़्यादा ना कम, और यहाँ पॉइंट ओ पे प्रकार की नोक को रखते हुए एक आर्क लगा लीजिए।
देखिए एक आर्क मैंने ये लगा ली है। अब प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना अब इस पॉइंट पे प्रकार की नोक को रखते हुए इस आर्क को काटते हुए एक और आर्क लगा लीजिए। तो देखिए इस आर्क पर मैंने ये एक और आर्क लगा दी। ये जो आर्क है ये 60 डिग्री के एंगल की आर्क है। अब देखिए ये जो दोनों आर्क हैं वो इस पॉइंट पे काट रही हैं, तो पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए हम आगे तक ले जाएँगे। तो देखिए पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए हम आगे तक ले जा चुके हैं। तो देखिए ये 60 डिग्री का एंगल ड्रॉ हो चुका है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये 60 डिग्री का एंगल है। अब हमें 30 डिग्री का एंगल ड्रॉ करना है तो क्या करेंगे, इस 60 डिग्री के एंगल का हाफ कर देंगे। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक 60 डिग्री का एंगल है, तो देखिए इसका हाफ कैसे करेंगे, यहाँ इस पॉइंट पे प्रकार की नोक को रखते हुए हम प्रकार को यहाँ इस पॉइंट तक खोल लेंगे। देखिए इस पॉइंट तक मैंने प्रकार खोल ली। अब यहीं पर प्रकार की नोक को रखते हुए यहाँ एक आर्क लगा दीजिए। इस तरह से देखिए ये एक आर्क मैंने लगा दी। अब प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना अब इस पॉइंट पे प्रकार की नोक को रखते हुए इस आर्क को काटते हुए एक और आर्क लगा दीजिए। इस तरह से देखिए ये एक और आर्क मैंने लगा दी है। अब देखिए दोनों आर्क इस पॉइंट पे काट रही है, तो पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए आगे तक ले जाइए। तो देखिए पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए मैं आगे तक ले जा चुकी हूँ। अब देखिए इस रे पे कहीं पर एक पॉइंट ले लीजिए, मैं यहाँ पर एक पॉइंट ले लेती हूँ और इस पॉइंट को कुछ भी नाम दे दीजिए, मैंने नाम दे दिया है पी। तो देखिए जो एंगल पी ओ क्यू है ये थर्टी डिग्री है। देखिए यहाँ से यहाँ तक 60 डिग्री था, 60 डिग्री का हमने हाफ कर दिया, तो जो 60 डिग्री का ये हाफ एंगल है यहाँ से लेके यहाँ तक ये कितना है, 30 डिग्री। तो angle P O Q thirty degree है। सी पार्ट देखिए अगला एंगल दिया गया है 90 डिग्री, तो अब हमें 90 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है। तो देखिए सबसे पहले एक रे ड्रॉ कर लीजिए। मैंने ये एक रे ड्रॉ करी है और इस रे को नाम दे दीजिए, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। मैं इस रे को नाम दे रही हूँ ओ क्यू। अब 90 डिग्री का एंगल बनाना है तो देखिए इस पॉइंट ओ पे हम 90 डिग्री का एंगल बनाएँगे। अब देखिए ठीक ठीक प्रकार खोल लीजिए, ना ज़्यादा ना कम, और यहाँ पॉइंट ओ पे प्रकार की नोक को रखते हुए एक आर्क लगा लीजिए इस तरह से। अब प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना इस आर्क पे दो और आर्क लगाएँगे। तो देखिए पहले प्रकार की नोक को यहाँ पे रखा और इस आर्क पर हमने ये एक आर्क लगा दी। तो देखिए ये जो एक आर्क लगाई है 60 डिग्री के एंगल की आर्क लगाई है। अब प्रकार की नोक को यहाँ पे रखते हुए दूसरी आर्क लगा देंगे। और जो दूसरी आर्क लगी है ये भी 60 डिग्री के एंगल की है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये टोटल एंगल कितना हो गया, देखिए 60 प्लस 60 120 डिग्री का एंगल हो गया। पर हमें देखिए 90 डिग्री का एंगल ड्रॉ करना है, तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है, 60 डिग्री का एंगल है। तो हम क्या करेंगे, इस 60 डिग्री के एंगल का हाफ कर देंगे। तो क्या करेंगे, देखिए यहाँ प्रकार की नोक को रखते हुए इस प्रकार को हमने यहाँ इस पॉइंट तक खोल लिया, ठीक है। अब यहीं पे प्रकार की नोक को रखते हुए एक आर्क यहाँ ऊपर की तरफ लगा ली, ठीक है। अब प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना यहाँ प्रकार की नोक को रखते हुए इस आर्क को काटते हुए एक और आर्क लगा लीजिए इस तरह से। अब देखिए दोनों आर्क एक दूसरे को इस पॉइंट पे काट रही है, तो पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए आगे तक ले जाइए। तो देखिए पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए हम आगे तक ले गए। अब यहाँ इस रे पे कहीं पर एक पॉइंट ले लीजिए, मैं यहाँ पर एक पॉइंट ले ले जाती हूँ और इसे मैंने नाम दे दिया है पी। तो देखिए 60 डिग्री के एंगल का मैंने हाफ कर दिया, तो 60 डिग्री के एंगल का हाफ कितना हुआ, 30 डिग्री। तो यहाँ से यहाँ तक 30 डिग्री और फिर यहाँ से यहाँ तक ये भी 30 डिग्री है। तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक टोटल एंगल कितना हो गया, देखिए 60 डिग्री के एंगल की आर्क है, यानी यहाँ से यहाँ तक 60 डिग्री, फिर प्लस 30 डिग्री, 60 प्लस 30 कितना हुआ, 90 डिग्री। तो यहाँ से लेके यहाँ तक जो एंगल है वो 90 डिग्री है। तो एंगल पी ओ क्यू क्या है, 90 डिग्री। डी पार्ट में देखिए नेक्स्ट एंगल है 120 डिग्री। तो देखिए सबसे पहले हम एक रे ड्रॉ कर लेंगे। मैंने ये एक रे ड्रॉ कर लिया है। अब इस रे को कुछ नाम दे दीजिए, मैं इस रे को नाम दे रही हूँ ओ क्यू, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। अब यहाँ इस पॉइंट ओ पे 120 डिग्री का एंगल ड्रॉ करेंगे। तो देखिए ठीक ठीक प्रकार खोल लीजिए, ना ज़्यादा ना कम, और यहाँ पॉइंट ओ पे प्रकार की नोक को रखते हुए एक आर्क लगा लीजिए इस तरह से। तो देखिए आर्क मैंने लगा दिया है। अब प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना इस आर्क पे दो और आर्क लगाएंगे। तो देखिए पहले मैंने प्रकार की नोक को यहाँ रखा और ये एक आर्क लगा दी। तो देखिए जो आर्क लगी है 60 डिग्री के एंगल की आर्क लगी है, ठीक है। अब प्रकार की नोक को यहाँ पे रखते हुए ये दूसरी आर्क लगा दी। ये जो दूसरी आर्क लगाई है ये भी 60 डिग्री के एंगल की, यानी यहाँ से यहाँ तक जो एंगल है 60 डिग्री है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक जो ये टोटल एंगल हो गया वो कितना हो गया, 120 डिग्री। देखिए 60 प्लस 60 कितना हुआ, 120 डिग्री। तो देखिए ये दोनों आर्क यहाँ इस पॉइंट पे काट रही है ना, तो पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए आगे तक ले जाइए। तो देखिए पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए हम आगे तक ले गए और इस रे पे कहीं पर एक पॉइंट ले लीजिए, मैं यहाँ पर एक पॉइंट ले लेती हूँ। इस पॉइंट को कुछ भी नाम दे दीजिए, मैंने नाम दे दिया है पी। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक जो है 120 डिग्री का एंगल बन चुका है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक 60 डिग्री का एंगल है और फिर यहाँ से यहाँ तक 60 डिग्री का एंगल है। तो 60 प्लस 60 कितना हो गया, 120 डिग्री। तो जो ये एंगल पी ओ क्यू है ये कितना है, 120 डिग्री।
ई पार्ट देखिए नेक्स्ट एंगल दिया है 45 डिग्री। अब हमें 45 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है। तो देखिए सबसे पहले एक रे ड्रॉ करेंगे। मैंने ये एक रे ड्रॉ कर लिया है। इस रे को नाम दे दीजिए, कुछ भी नाम दे सकते हैं। मैं इस रे को नाम दे रही हूँ ओ क्यू। अब देखिए हमें 45 डिग्री का एंगल बनाना है, तो क्या करेंगे, देखिए हम यहाँ सबसे पहले इस पॉइंट ओ पे 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे, क्योंकि देखिए 90 डिग्री का हाफ कितना होता है, 45 डिग्री। तो हम 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे और फिर 90 डिग्री के एंगल का हाफ कर देंगे तो 45 डिग्री का एंगल बन जाएगा। तो पहले हम यहाँ पॉइंट ओ पे 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे, जैसा हमने अभी पहले सी पार्ट में बनाया था ना 90 डिग्री का एंगल, तो वैसे ही यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो अब देखिए ठीक ठीक प्रकार खोलीजिए, ना ज़्यादा ना कम, और यहाँ पॉइंट ओ पे प्रकार की नोक को रखते हुए एक आर्क लगा लीजिए इस तरह से। तो देखिए ये आर्क मैंने लगा ली। अब प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना इस आर्क पे दो और आर्क लगाएंगे। तो पहले प्रकार की नोक को हमने यहाँ रखा और ये एक आर्क लगा दी, ठीक है। फिर प्रकार की नोक को यहाँ पे रखा और ये दूसरी आर्क लगा दी, ठीक है। अब प्रकार की नोक को यहीं पे रखते हुए एक आर्क यहाँ ऊपर की तरफ लगा लीजिए इस तरह से, ठीक है। अब प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना यहाँ अब इस बिंदु पे प्रकार की नोक को रखते हुए इस आर्क को काटते हुए एक और आर्क लगा दीजिए। अब देखिए दोनों आर्क यहाँ एक दूसरे को काट रही हैं, तो क्या करेंगे, पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए आगे तक ले जाएंगे। तो देखिए पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए हम आगे तक ले गए। तो यहाँ से लेके यहाँ तक जो एंगल बना है वो कितना है, 90 डिग्री। पर हमें 45 डिग्री का एंगल बनाना है, तो क्या करेंगे, 90 डिग्री के एंगल का हाफ करेंगे। तो देखिए जो 90 डिग्री का एंगल बना है वो यहाँ से लेके यहाँ तक बना है। तो देखिए क्या करेंगे, प्रकार की नोक को यहाँ इस पॉइंट पे रखते हुए इस पॉइंट तक खोल लेंगे। यहाँ इस पॉइंट तक मैंने ये प्रकार की नोक खोली, ठीक है। अब यही प्रकार की नोक रखते हुए यहाँ एक आर्क लगा दीजिए इस तरह से। देखिए ये आर्क मैंने लगा ली। अब प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना अब यहाँ इस पॉइंट पे प्रकार की नोक को रखते हुए इस आर्क को काटते हुए एक और आर्क लगा लेंगे। तो देखिए एक और आर्क मैंने लगा ली। तो देखिए ये दोनों आर्क इस पॉइंट पे काट रही हैं, तो पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए आगे तक ले जाइए। तो देखिए पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए हम आगे तक ले गए। तो जो ये रे है, इस रे पे कहीं पर एक पॉइंट ले लीजिए। मैं यहाँ पर एक पॉइंट ले लेती हूँ और इस पॉइंट को कुछ भी नाम दे दीजिए। मैंने नाम दे दिया है पी, ठीक है। तो देखिए जो एंगल पी ओ क्यू है ये 45 डिग्री है।
तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक जो ये एंगल है ये 90 डिग्री का है, ठीक है। तो हमने 90 डिग्री का हाफ कर दिया तो ये कितना हो गया 45 डिग्री। तो यहाँ से लेके यहाँ तक जो एंगल है वो 45 डिग्री है। तो एंगल पी ओ क्यू 45 डिग्री है। एफ पार्ट देखिए एंगल है 135 डिग्री। अब हमें 135 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है। तो सबसे पहले एक रे ड्रॉ कर लीजिए। मैंने ये एक रे ड्रॉ कर ली है, ठीक है। इस रे को नाम दे दीजिए, मैं नाम दे रही हूँ ओ क्यू। आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, मैंने नाम दिया है ओ क्यू। तो अब देखिए ठीक ठीक प्रकार खोल लीजिए और यहाँ पॉइंट ओ पे प्रकार की नोक को रखते हुए एक आर्क लगा लीजिए। देखिए इस तरह से एक आर्क मैंने लगा ली, ठीक है। अब प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना अब इस बिंदु पे प्रकार की नोक को रखते हुए इस आर्क पे पहले हम दो आर्क लगाएंगे। तो देखिए सबसे पहले मैंने ये एक आर्क लगाई। ये जो आर्क है सिक्सटी डिग्री के एंगल की है, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक सिक्सटी डिग्री का एंगल है, ठीक है। अब यहाँ प्रकार की नोक को रखते हुए ये दूसरी आर्क हमने लगा दी। जो ये दूसरी आर्क लगाई है ये भी सिक्सटी डिग्री के एंगल की है, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक सिक्सटी डिग्री का एंगल है। तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक का जो टोटल एंगल है वो कितना हो गया, देखिए sixty plus sixty one hundred twenty degree का हो गया। पर हमें वन हंड्रेड थर्टी फाइव डिग्री का एंगल बनाना है। तो देखिए 120 डिग्री तो छोटा है, तो अब क्या करेंगे हम इस आर्क पे एक और आर्क लगाएंगे। अब प्रकार की नोक को यहाँ पे रखा और यहाँ पर 60 डिग्री के एंगल की एक और आर्क हमने यहाँ लगा दी इस तरह से। तो यहाँ से लेके यहाँ तक जो एंगल है वो कितना हो गया 60 डिग्री। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक टोटल एंगल कितना हो गया, देखिए यहाँ से यहाँ तक 120 है, फिर 120 यहाँ तक है और यहाँ से यहाँ तक 60 डिग्री है। तो 120 प्लस 60 कितना हो गया 180 डिग्री। तो यहाँ से यहाँ तक जो ये पूरा एंगल है वो 180 डिग्री है। पर देखिए 180 डिग्री तो 135 डिग्री से ज़्यादा हो गया। तो अब देखिए यहाँ से यहाँ तक 60 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो हम क्या करेंगे इस 60 डिग्री के एंगल का हाफ कर देंगे। हाफ कैसे करेंगे, देखिए यहाँ इस पॉइंट पे प्रकार की नोक को रखते हुए हम प्रकार को यहाँ इस पॉइंट तक खोल लेंगे। तो देखिए इस पॉइंट तक मैंने प्रकार खोल ली। अब यही प्रकार की नोक को रखते हुए एक आर्क यहाँ ऊपर की तरफ लगा लीजिए इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पर प्रकार की नोक को रखते हुए इस आर्क को काटते हुए एक और आर्क लगा लीजिए इस तरह से। अब ये दोनों आर्क इस पॉइंट पे काट रही हैं, तो पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए आगे तक ले जाइए।
तो देखिए पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए मैं आगे तक ले गई हूँ। तो देखिए 60 डिग्री के इस एंगल का हाफ मैंने कर दिया। 60 डिग्री का हाफ कितना हुआ? 30 डिग्री। तो यहाँ से यहाँ तक 30 डिग्री और फिर यहाँ से यहाँ तक 30 डिग्री है। तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक का ये एंगल कितना हो गया टोटल? देखिए यहाँ से यहाँ तक तो 120 है, तो 120 प्लस 30 कितना हुआ? 150 डिग्री। तो यहाँ से यहाँ तक 150 डिग्री है, पर हमें 135 डिग्री बनाना है। तो देखिए 150 डिग्री ये अभी भी ज़्यादा है। अब क्या करेंगे, देखिए यहाँ से यहाँ तक 30 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो अब हम इस 30 डिग्री के एंगल का हाफ कर देंगे। तो देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर इस पॉइंट पे प्रकार की नोक को रखते हुए हम प्रकार को इस पॉइंट तक खोल लेंगे। तो देखिए इस पॉइंट तक मैंने ये प्रकार खोल ली। अब यहीं पर प्रकार की नोक को रखते हुए एक आर्क यहाँ ऊपर की तरफ लगा लीजिए इस तरह से, ठीक है। अब प्रकार को कम या ज़्यादा किए बिना अब इस पॉइंट पे प्रकार की नोक को रखते हुए इस आर्क को काटते हुए एक और आर्क लगा लीजिए इस तरह से। ये एक दूसरी आर्क मैंने लगा दी। अब देखिए ये दोनों आर्क जो हैं इस पॉइंट पे काट रही हैं, तो पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए आगे तक ले जाएंगे। तो देखिए पॉइंट ओ को इस पॉइंट से मिलाते हुए मैं आगे तक ले गई हूँ। अब इस रे पे कहीं पर एक पॉइंट ले लीजिए, मैं यहाँ पर एक पॉइंट ले लेती हूँ। इस पॉइंट को कुछ भी नाम दे दीजिए, मैंने नाम दे दिया है पी। तो देखिए ये जो 30 डिग्री का एंगल यहाँ तक बन रहा था, इस 30 डिग्री के एंगल का मैंने हाफ कर दिया। 30 डिग्री के एंगल का हाफ कितना हुआ? 15 डिग्री। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक 15 डिग्री है और फिर यहाँ से यहाँ तक भी 15 डिग्री है। तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक अब टोटल एंगल कितना हो गया, देखिए यहाँ से यहाँ तक 120 डिग्री है और यहाँ से यहाँ तक 15 डिग्री है। तो 120 प्लस 15 कितना हो गया, 135 डिग्री। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक जो एंगल है ये 135 डिग्री का बन चुका है। तो जो एंगल पी ओ क्यू है ये क्या है, 135 डिग्री। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फाइव सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.